दोस्तों विक्टी इंडिया आपका एक बार फिर स्वागत करता है दोस्तों बर्ड्स यानि की पक्शियों को आम तोर पर शांतर बाव और शांत्रीता के लिए जाना जाता है जब हम पक्षियों को उरता हुआ देखते हैं तो हमारा मन खुश हो जाता है कुछ पक्षियों की आवाज इतनी मधूर होती है कि हम इनकी आवाज सुनते ही बहुत खुश हो जाते हैं तो दोस्तों आज हम ऐसे पक्षियों के बारे में बात करेंगे जो अपनी कुछ विशेश्ताओं के कारण इस प्रत्वी पर एक समय एक साथ राज किया करते थे दोस्तों अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो आज ही हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें तो आएए दोस्तों जानते हैं इन पक्षियों के बारे में और क्यो आप्टेस विश्व का पहला पक्षी हाली में खोजेगर जीवाश्मों के अध्यन के आधार पर प्रत्व माना जाने वाला यह पक्षी और क्यो आप्टेस लिथोग्राफिका वानमेयर इस प्रत्वी पर जुरासिक युग के अंतिम चलन में 14 करोर वर्षपूर इसकी टोनी अब तक का सबसे भारी पक्षी आधाटन भारवाला यह पक्षी ड्रोमोनियस औस्टेलिया के विशिष्ट विशाल पक्षियों में से एक था जो डेर करोर से 26,000 वर्षपूर तक के समय के मद्ध मौजूद था डाइनोसिस मैक्सिमस अब तक का सरवादी अब तक क्राप कंकालों में सबसे बड़ी उचाई 3.7 मीटर पाई गई अर्जे टाविस मैगनिफिसेस अब तक का ओरने वाला विशालम पक्षी पक्षी जगत में उस वक्त हलचर मज गई जब 1979 में अर्जेंटीना के दो जाने माने जिवास्त वैज्ञानिकों ने यह घो आले हैं कई अजनों के बाद मान लिया गया कि मैगनिफिसेस की उचाई 1.2 मीटर और वेग 120 किलोग्राम था स्टीफर आईलैंड वेल अब तक का सबसे चोटा उडान विहीन पक्षी बरतमाल में सबसे चोटा पक्षी इन एक्सिबर आईलैंड वेल है किन्तु एक प्रजाती का उडान विहीन पक्षी इससे भी चोटा था जो अब विलुप्त हो चुका है 1894 में इसकी खोज के तुरंद बाद ही ये लगबग विलुप्त हो गया था पैसेंजर पिजन अब तक कस्तरवादिक संख्या वाला पक्षी उत्री अमेरिका में इस पक्षी की संख्या एकदम सही अंदाजा लगा पाना कठे ने क्योंकि ये 1900 में दिलुप्त हो गया था वीडियो देखने के लिए धन्यवाद दोस्तों आशा करती हूँ आपको वीडियो पसंद आई होगी तो वीडियो को लाइक करें, कमेंट करें, शेयर करें और हमारे चैनल विखी इंडिया को सब्सक्राइब करना ना भूले वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद